नवस्कार दोस्तों मैं नरे सुथार आपका यूट्यूब चनल में स्वागत करता हूं जैसा कि आज हम अपने अपडेट्स में लेके आये हैं कैस्टर का अपडेट्स केस्टर का हमने दो रिपोर्ट्स आप लोगों के सामने लेके आये थे। पहला रिपोर्ट था 27 पर विल 2019 को जिसमें हमने केस्टर को नीचे के लेवल 5000-5100 की आज पास बाइंग का रिकमेंडेशन दिया था, बाइंग की सला दिये थी, जिसमें हमने उपर के टारगेट लेके किया था उपर की तरफ जो इसका शॉट रेंज था उस रेंज के उपर तो हमने दूसरा रिपोर्ट हम लेके आये थे पांच फरवरी 2019 को जिसमें हमारा कैस्टर में वही था बाइंग ऑन डिफ उसके बाद हमने 5500 का जो ब्रेक आउट ले हो था वहां पे बाइंग का से कैस्टर दे चुका है अब हम बात करें कि 12 अप्रेल को जो कैस्टर ने हाई बनाया था वहां से हम लोगों को लगा चार्ट के उपर कि अभी यहां से प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए तो हमने अपने सब प्राइवेट क्लाइंट्स को हमने बाइंग जो भी चाहिए और जो छोटे क्लाइंट से उनको भी हमने यही रिकमेंडेशिन किया था कि कैस्टर में अब प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए उसके बाद 12 अपरेल को जो हाई बना उसके बाद हमने 15 अपरेल से इसमें प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखी तो हमने करेंपने सबी क्लाइंटको मिले सब्सक्राइंटको प्रॉफिट के यहां से स़ाना चाहिए केस्टर अपने हम तो जब दो गया है प्यल में तो हो अब अब क्या है तो मेरी यह शला है जिस फूड़ा वर वेट करना चाहिए बाइंग करने के लिए अब भाइंग करनी चाहिए वहां से आपको पा रहा हूं उसमें अगले कुछ दिनों के लिए और सेलिंग प्रैसर में रहेगा केश्टर का जो महीं कॉंट्रेक्ट है जो इसने जो रेंज था 5200 से चलके 6234 तक का हाई बनाया और अब जो करेक्शन है वो कंटीनू चल ला है और ऐसा लग रहा है जी करेक्शन थोड़ा और डीप होगा मुझे ऐसा लग रहा है कि चार्ट पे 5600 और 5450 के लेवल 5600 और 5450 के लेवल आने वाले कुछ दिनों हमको केश्टर में दिखाई दे सकते हैं तो बाइंग के लिए जल्दबाजी नहीं करनी है आप लोगों को वेट करना है डीप का वहाँ पे आपको मिले 5450 5500 के आस पास तो जैसा long term view तेजी का ही है केश्टर में तो वहां से बाइंग करके चलने पर हमको आने वाले अगले कुछ समय के लिए और मुनाफा अच्छा देखने को मिल सकता है और जो पुराने हाई हमने देखे हैं वह भी अपने को और अच्छे उपर के लिए दिखाई दे सकते हैं तो आगेट थे वह सेम रहेंगे 6000 प्लस आपको आने वाले समय में दिखाई दे सकते हैं धन्यवाद